कैसे हो? बढ़िया, मस्त। चलिए आज की क्लास जो है ना वो बेसिकली तार से तार जोड़ने वाली बात होने वाली है। उसमें हमने कंसेप्ट पढ़े इंडिविजुअली, लेकिन अल्टीमेटली ये सारे कंसेप्ट पढ़ने के पीछे लॉजिक क्या है, रीजन क्या है, क्यों ये सारे कंसेप्ट जो है हम पढ़ते जा रहे हैं। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट बनाने की और Balance Sheet बनाने की। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और Balance Sheet जो है बिना एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, बिना Revaluation, बिना गुडविल, बिना accumulated profit reserve and losses के पॉसिबल नहीं है। तो आज की क्लास में हम देखेंगे कि जब Retirement of Partner होता है तो उस सिचुएशन में पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जो है वो कैसे बनाया जाता है, ठीक है, और Revaluation अकाउंट कैसे बनता है, और न्यू फर्म की जो Balance Sheet है वो किस तरीके से प्रिपरेशन की जाती है आफ्टर एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल। तो चलो, तो टॉपिक जो है वो आपको समझ में आ गया है कि आज की क्लास में हम क्या कुछ बात करने वाले हैं, ठीक है। तार से तार, कड़ी से कड़ी हम जोड़ने वाले हैं और देखने वाले हैं कि अल्टीमेटली हम कहाँ पहुँचने वाले हैं इस चैप्टर के बाद। तो यहाँ पे अब तक जो हमने पढ़ लिया था वो हमने देखा था calculation of new profit sharing ratio and gaining ratio कि एक Partner छोड़ के चले जाने के बाद जो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो क्या कुछ रह जाता है। अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, बेटा गुडविल की बात भी हम कर चुके थे कि future profit due to past efforts is known as goodwill, और उस गुडविल का जो अकाउंटिंग ट्रीटमेंट है वो किस तरीके से होना है। फिर बात हमने करी accounting treatment of accumulated profits reserve and losses, इकट्ठे किए हुए, देखिए गुल्लक बनाए हुए थे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के। अब जो जाएगा वो तो अपना शेयर लेके जाएगा ही, तो ये तो सोचने वाली बात नहीं है। Accounting treatment of accumulated profit reserve and losses भी हमने सर कवर कर लिया। Accounting treatment of revaluation of assets and reassessment of liability, जो Partner जा रहा है वो क्या बात करेगा कि भाई मैं जा रहा हूं, अभी ये जो Balance Sheet है ना इसको सुधार लीजिए, अब तक जो ढांचा जो था ना वो बिगड़ा हुआ था आपका, तो इस ढांचे को सुधार लीजिए और इसके अकॉर्डिंग जो मेरी मेरा बैलेंस बनता है वो मुझे दे दीजिए। मेरे जाने के बाद अगर आप चाहें कि पहले जिस वैल्यू पे रिकॉर्डेड थे उस पर कंटिन्यू करना चाहे तो वो आपका आपकी मर्जी है। तो हमने देखा था ऐसा भी एक टॉपिक Revaluation के केस में कि partner do not want to alter their book value, ठीक है, तो वो Balance Sheet को एज इट इज भी कैरी ऑन कर सकते हैं। लेकिन जो Partner जाएगा वो तो जो रिवाइज जो Balance Sheet होगी उसी के बेसिस पे अपना हिसाब किताब लेके जाएगा कि अगर उसके अकॉर्डिंग कोई फायदा हो रहा है तो उस फायदे में अपना शेयर ले लेगा, नुकसान है तो नुकसान में शेयर ले लेगा, ठीक है। फिर हमने बात की थी settlement of amount due to retiring partner, जो Partner छोड़ के जा रहा है उसका सेटलमेंट कैसे होगा। भाई कई सारे तरीके हैं, कैश ले ले, चेक से पैसा ले ले, ये सारा नहीं लेना चाहता, इस फर्नीचर पे मन है, हाँ ठीक है ये फर्नीचर ले जाए हम तो दूसरा ले आएंगे, ठीक है, या थोड़े टाइम दे दे, मित्र था अब तक साथ में काम किया है तो बिल्स पेबल भी हम इशू कर सकते हैं उस केस में। एक लास्ट हमने बात की थी कि अगर ऐसी कोई सिचुएशन नहीं दी हुई हो, ठीक है, लोन अकाउंट में ट्रांसफर करने के लिए भी बोल सकता है, लेकिन अगर कुछ भी नहीं बोला हो तो बाय डिफॉल्ट हमें क्या कर देना है, जो Retiring Partner है उसका कैपिटल का बैलेंस जो है वो Balance Sheet ही नहीं लिखना है लास्ट में, क्योंकि वो अब से मालिक नहीं रहेगा, तो उसका जो भी बैलेंस है वो उसके कैपिटल अकाउंट में हमें कहाँ भेज देना है, लोन कैपिटल अकाउंट से कहाँ भेज देना है हमें, उसके लोन अकाउंट में ससम्मान पूर्वक हमें उसको विदा कर देना है। ठीक है, तो पार्टनर्स के लोन अकाउंट में हम ट्रांसफर करेंगे Retiring Partners के। उसके अलावा सेक्शन 37 का ट्रीटमेंट ऑल्दो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो बच्चे चाहते हैं कि नहीं हमें 90 प्लस स्कोर करना है, 100 आउट ऑफ 100 स्कोर करना है, तो उनके पास कोई स्कोप ही नहीं है, वो कोई टॉपिक छोड़ ही नहीं सकते, हर एक टॉपिक उनको कवर करते हुए चलना है। एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, जिसको जाना था वो चला जाएगा, चले जाने के बाद हो सकता है एग्जिस्टिंग Partner डिसाइड करे कि अब से जो अपनी कैपिटल का बैलेंस होगा वो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में होगा, तो ऐसी सिचुएशन भी हो सकती है। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में भी कैपिटल जो है वो अपनी सजा धजा के रख सकते हैं। नेक्स्ट हमने बात की थी preparation of partners capital account and balance sheet. ये सब कुछ होने के बाद हमें जो बात करनी है वो किसकी बात करनी है कि अब पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और Balance Sheet आफ्टर रिकॉन्स्टिट्यूशन या फिर कहिए आफ्टर रिटायरमेंट जो है वो कैसे बनेगी, वो आज की क्लास में हम बात करेंगे। इसके बाद एक लेक्चर आपको और देखने को मिलेगा जिसमें हम लोन अकाउंट बनाना सीखेंगे। ठीक है, लोन अकाउंट मैं ऐसा नहीं कहूँगा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कई बार पूछा भी गया है तो वो भी हम देखेंगे, साथ के साथ ये भी देखेंगे। हाँ, यहाँ पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और Balance Sheet के प्रिपरेशन में अगर दिक्कत आए तो बच्चे के पास ऑप्शन रहता है, क्योंकि आपको जो बोर्ड का एग्जाम जो है उसमें ऑप्शन में क्वेश्चंस मिलते हैं। तो एडमिशन और रिटायरमेंट, अब तक जितने भी पेपर आप उठा के देखेंगे तो एडमिशन और रिटायरमेंट जो है वो ऑप्शन में आपको मिलेंगे। तो अगर बच्चे का एक टॉपिक कवर हो जाता ना एडमिशन तो इनफ है, बट फिर भी रिटायरमेंट पढ़ने में कोई दिक्कत वाली बात तो थी नहीं, क्योंकि सारे के सारे टॉपिक वही थे जो हमने एडमिशन में पढ़े थे। कुछ नया हो तो बात करें, ऑप्शन में दे रखे हैं तो सेम सेम सी चीज़ें दे रखी है, वही चीज़ें यहाँ अप्लाई करनी होती है। बस वहाँ Partner आ रहा होता है, पैसा लेके आ रहा होता है, यहाँ पे क्या है छोड़ के जा रहा है तो वो लेके जाएगा लास्ट में अपना हिसाब किताब जो है। ठीक है, तो चलिए इसको समझने के लिए एक ही तरीका है और वो है क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने आपके लिए एक प्यारा सा सुंदर सा क्वेश्चन जो है वो ले लिया है। क्वेश्चन नंबर 12 हमसे क्या पूछ रहा है, ये कह रहा है on thirty first March 2022 the balance sheet of Saman, Harish and Meeta, तीन Partner है Saman, Harish and Meeta, who were sharing profits and losses in the ratio two is to three is to two. ठीक है, तो ओल्ड पीएसआर को सजा धजा के रख लीजिए, बहुत काम में आने वाला है। Balance Sheet जो है समन, हरीश और मीता की वो कुछ इस तरीके से है। Balance Sheet कह रही है इनके पास लैंड एंड बिल्डिंग है, 19 लाख रुपए की मशीनरी है, फर्नीचर है, स्टॉक है, डेटर्स है, कैश है।
टोटल मिला के forty eight lakh fifty thousand का सामान है, जिसमें से ये कह रहे हैं कि बाहर वालों को पाँच लाख दस हज़ार रुपये हमें चुका देने हैं। तो पाँच लाख दस हज़ार रुपये चुकाने के बाद भी forty three lakh forty thousand बचता है आपका, वो क्या है, कैपिटल है। अब उस कैपिटल में से कुछ तो इन्होंने वर्कमैन कंपनसेशन फंड में ट्रांसफर करके रखा है और कुछ अपनी कैपिटल बोल रहे हैं। ऑल्दो ये वर्कमैन कंपनसेशन फंड जो है बना हुआ ये भी इन्हीं का ही है, जब तक इसके अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी नहीं आ जाती। और लाइबिलिटी आ जाएगी तो क्या होगा, लाइबिलिटी का पेमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे ही बांटने लगेंगे अनाउंसमेंट होगा, हाँ भाई कोई वर्कर है जो इंजर्ड हो या यहाँ पे अपनी जान जो है उसने जोखिम में डाली हो, तो कोई नुकसान उसको हुआ हो, तो उसकी पहले क्षतिपूर्ति हम कर देते हैं, उसके बाद बचा हुआ जो है वो हम ट्रांसफ़र कर लेंगे कहाँ, हमारी कैपिटल अकाउंट में। आगे जब हम बढ़ते हैं तो नीचे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 हरीश रिटायर्ड। अब यहाँ पे हरीश जी जो है ना ये छोड़ के चले गए, जिंदा है, ठीक है। Retired from the firm and the remaining partner decided to carry on the business. बाकी पार्टनर्स ने डिसाइड किया कि हाँ बिजनेस जो है हम कंटिन्यू करेंगे, हरीश चला गया कोई दिक्कत नहीं, हम इसके भरोसे थोड़ी ना है, ठीक है, हम भी गट्स रखते हैं, हम चलाएंगे बिजनेस को। It was agreed to revalue the assets and liabilities as follow. अब हरीश का हिसाब किताब जो है ना वो करने की बारी आई और एसेट्स और लाइबिलिटीज के बारे में कुछ डिसीजन लिए गए कि लैंड एंड बिल्डिंग भी एप्रिशिएटेड बाय ट्वेंटी परसेंट। तो लैंड एंड बिल्डिंग को ट्वेंटी परसेंट से बढ़ा दो, तो ट्वेंटी परसेंट से बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका ट्वेंटी परसेंट तो थ्री लाख एट्टी थाउजेंड से हमें इसको क्या कर देना है, प्लस कर देना है। नाइनटीन लाख ऑलरेडी है, थ्री लाख एट्टी थाउजेंड से आप कर दो तो ये बढ़ के कितना हो जाएगा, ये बढ़ के हो जाएगा बाईस लाख अस्सी हज़ार रुपये। करेंगे अभी समझ लेते हैं। मशीनरी भी डेप्रिशिएटेड बाय ट्वेंटी परसेंट, मशीनरी को कम कर दो बीस परसेंट से, तो फाइव लाख का ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, फाइव लाख का ट्वेंटी परसेंट एक लाख रुपए होता है, तो एक लाख रुपए से मशीनरी को हमें क्या कर देना है, कम कर देना है, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक भी वैल्यूड एट फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड, हमारी Balance Sheet तो कह रही थी पाँच लाख रुपए, रिवैल्यूएशन पे पता चला चार लाख पचास हज़ार रुपये ही हैं, तो भाई साहब यहाँ पे भी फिफ्टी थाउजेंड का नुकसान आपको उठाना पड़ेगा और इसको कम करके कहाँ पे लेके जाना पड़ेगा, चार लाख पचास हज़ार रुपए पे। तो ये वाली बात भी हो गई। आगे बढ़ते हैं, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स भी मेड एट फाइव परसेंट ऑन डेटर्स। एक नई लाइबिलिटी चाहिए इनको, और नई लाइबिलिटी क्या है, प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स, ठीक है। तो provision for bad debts required है आपका कितना, फाइव परसेंट। अब ये फाइव परसेंट किसका होगा, डेटर्स का ही होगा, ठीक है। प्रोविजन का मतलब क्या होता है, प्रोविजन का मतलब होता है, देखिए सात लाख रुपए हम लोगों के मांगते हैं, हमें लग रहा है कि approx five percent out of rupees seven lakh डूब भी सकता है और नहीं भी डूबे, तो आप क्या कीजिए, इसको पहले से ही नुकसान मान लीजिए, ठीक है, एक लाइबिलिटी खड़ी कर दीजिए इसके अगेंस्ट। तो जो पार्टनर जा रहा है उसको हम बोलेंगे कि भाई सात लाख रुपए हम लोगों के मांगते तो हैं, बट सात लाख रुपए आएगा क्या, आप तो अपना हिस्सा लेके निकल लेंगे, फिर बाद में कोई बैड डेट्स हुआ तो, तो बोले ठीक है, इन्होंने डिसाइड किया म्यूचुअली कि फाइव परसेंट जो है प्रोविजन क्रिएट कर लेते हैं। तो इसका जो फाइव परसेंट होता है वो होता है थर्टी फाइव थाउजेंड। तो एक नई लाइबिलिटी जो है ये आपको क्रिएट करनी है, ऑल्दो है तो ये भी नुकसान ही है आपके लिए, क्योंकि लाइबिलिटी क्या होती है, नुकसान होती है। और आगे बढ़े, sundry creditors of eighty five thousand be written off, खुशखबरी, जो क्रेडिटर्स आपके पाँच लाख दस हज़ार हैं उनमें से एट्टी फाइव थाउजेंड जो है वो कम कर दीजिए। कहीं से इंफॉर्मेशन निकाल के लेके आया कौन, हरीश, और हरीश ने कहा कि ये जो क्रेडिटर्स है ना ये एट्टी फाइव थाउजेंड से कम करने पड़ेंगे आपको। हमारी रियल लाइबिलिटी ये नहीं है, ये रियल लाइबिलिटी नहीं है तो कैपिटल भी रियल नहीं है। तो ये सारी बातें हमें यहाँ पे करनी है। आगे बात हो रही है goodwill of the firm be valued at five lakh sixty thousand. तो गुडविल पे जब आएंगे तब बात करते हैं, एक बार रिवैल्यूएशन तो कंप्लीट कर दें। तो रिवैल्यूएशन कंप्लीट करने पे हमारे पास जो पॉइंट नंबर वन है वो है लैंड एंड बिल्डिंग को हमें बढ़ाना है, एसेट्स को बढ़ाना है तो क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। तो land and building account debit to revaluation account. हमसे अकाउंट पूछा है सर, एंट्री नहीं पूछी है। अच्छा, तो land and building account debit to revaluation कर रहे हो ना, तो रिवैल्यूएशन की क्रेडिट साइड में पोस्टिंग कर दो। दूसरा आप ये भी समझ सकते हैं कि फायदा है, ठीक है, फायदा है तो फायदा कौन सी साइड में रिकॉर्ड होगा, क्रेडिट साइड में, और कितने का, थ्री लाख एट्टी थाउजेंड। ठीक है, एक बात तो हो गई हमारी। सेकंड बात जो थी वो ये थी कि मशीनरी को वन लाख रुपीज से कम करना है, एसेट्स को कम कर रहे हो, नुकसान है, नुकसान जो है वो किधर रिकॉर्ड होगा, डेबिट साइड में रिकॉर्ड होगा। तो यहाँ पे rupees one lakh to machinery account. ठीक है, मजा आ रहा है, लेते रहो। क्लोजिंग स्टॉक फिफ्टी थाउजेंड से रिड्यूस करना है, एसेट्स को कम करना है सर, नुकसान, तो फिफ्टी थाउजेंड से कम करना है, डेबिट साइड में जाइए और यहाँ पे जाके लिख दीजिए, ये मनहूस खबर सुना दीजिए कि क्लोजिंग स्टॉक जो है ना, अब जो क्लोजिंग स्टॉक है वो पाँच लाख नहीं सिर्फ चार लाख पचास हज़ार रह गया। ठीक है, प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स जो है ना थर्टी फाइव थाउजेंड से आपको क्रिएट करना है। प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स बेटा वो होती है लाइबिलिटी, और लाइबिलिटी जो है वो क्रिएट करने के लिए, जनरेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट करना पड़ेगा, और रिवैल्यूएशन को डेबिट। तो रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड में थर्टी फाइव थाउजेंड से एक और मनहूस खबर दे दीजिए आप कि एक नई लाइबिलिटी आ गई है, provision for bad debts account. और आगे बढ़ते हैं, चार इंफॉर्मेशन हमने यहाँ तक कवर कर ली। आगे जब हम बढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि क्रेडिटर्स को 85,000 से हमें रिड्यूस कर देना है, कम कर देना है। लाइबिलिटी कम करनी है, क्रेडिटर्स को डेबिट करना पड़ेगा, Revaluation को क्रेडिट। फायदा है, लाइबिलिटी कम हो रही है 85,000 से, तो यहाँ पे जाएंगे और मेंशन कर देंगे 85,000 से क्रेडिटर्स कम हो गए हैं, खुशखबरी, दुश्मन मारे गए। ठीक है, तो 85,000 से क्रेडिटर्स जो है वो आपके कम हो गए। तो ये पांच इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे गिवन थी, 1 2 3 4 एंड 5, पांचों इंफॉर्मेशन हमने कवर कर ली। कवर करने के बाद हमें पता चला कि हमारा जो फायदा अब तक हुआ वो हुआ 3,80,000 प्लस 85,000, नुकसान जो हमें हुआ वो हुआ 1,85,000। तो 2,80,000 का अभी भी स्टिल जो है हमें फ़ायदा है, वो फ़ायदा ट्रांसफ़र हो जाएगा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। ठीक है, और Partner कौन कौन थे यहाँ पे? सुमन, हरीश, मिता। ठीक है, तो यहाँ पे जो फ़ायदा आपका बच रहा है वो बच रहा है बेटा 2,80,000, 2,80,000 रुपये का मुनाफा हुआ है आपको व्यापार में। ठीक है, 4,65,000, 4,65,000। ठीक है, 2,80,000 का जो फायदा हुआ है इसके कितने टुकड़े किए जाएंगे? इसके टुकड़े किए जाएंगे 2 प्लस 3 5, 5 प्लस 2 7, तो divide by 7 into 2, 80,000, 1,20,000 and 80,000। ठीक है, तो 2,80,000 को हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, डिवाइड कर दिया two is to three is to two में। आ गई बात समझ में? ये वाली बात थी। तो ये हमारा बना Revaluation अकाउंट। और बढ़ते हैं आगे। Revaluation अकाउंट बनाने के बाद बात आती है पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट की। अब क्या partners capital account without capital possible है? नहीं पॉसिबल है सर। 10 लाख, 15 लाख एंड 10 लाख, 10 15 10। ये सबसे पहले हमने नोट डाउन कर लिया बाय बैलेंस ब्रोट डाउन के नाम से। उसके बाद बात आई Revaluation की।
By revaluation account. Revaluation पे जो प्रॉफिट था वो था 80,000, 120 एंड 80 एंड 80,000। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये आपका बन रहा है बेटा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। तो रिवैल्यूएशन का बैलेंस हमने ट्रांसफर कर दिया, कैपिटल जो एग्जिस्टिंग कैपिटल थी वो हमने नोट डाउन कर दी, और हमें जो पता है, हमें जो आपने सिखाया वो सिखाया Revaluation, गुडविल, रिजर्व। तो Revaluation तो हो गया, रिजर्व का काम भी कर देते हैं, ठीक है। रिजर्व देखते हैं, रिजर्व के नाम पे एक वर्कमैन कंपनसेशन फंड है 8,40,000 रुपए का, और कोई उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है नहीं, तो 8,40,000 जो है ये फ्री है डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, ये इनका पीएसआर है, ठीक है। तो 8,40,000 जो है वो पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा यहाँ by workman compensation fund account. तो 8,40,000 रुपए का वर्कमैन कंपनसेशन फंड है। 8,40,000 के आप 9 टुकड़े कर दीजिए बेटा, तो 8,40,000 डिवाइड बाई 9 इंटू 8,40,000 ही था ना, ठीक है, 8,40,000 ही था, डिवाइड बाई 7, ठीक है, 7 टुकड़े ही करने हैं ना, 7 इंटू 2, तो 1,20,000 आ रहा है, 2,40,000 इंटू 3 कर दीजिए, 3,60,000, अगेन इंटू 2 कर दीजिए, 2,40,000, ठीक है। तो Revaluation भी हो गया हमारा, वर्कमैन कंपनसेशन फंड जो है वो भी हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, 160, 280, ठीक है। तो Revaluation भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, रिजर्व भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, सारे काम हमारे यहाँ तक हो चुके हैं, ठीक है। अब बात आती है गुडविल की। गुडविल की जब बात आती है तो गुडविल के केस में हम क्या करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हम Balance Sheet में चेक करते हैं क्या goodwill already appeared in books है, नहीं है। उसके बाद हमें एडजस्टमेंट करना होता है जिसके लिए हमें गुडविल चाहिए। तो goodwill of the firm valued 5,60,000, 5,60,000 रुपये गुडविल की वैल्यूएशन I. And Harish share of the goodwill be adjusted in the account of Saman and Meeta, who will share the future profits and losses in the ratio three to two. तो न्यू पीएसआर भी दे दिया है आपको three to two, total goodwill भी दे दी है, तो गुडविल का काम कर देते हैं। 5,60,000 जो है इसका ट्रीटमेंट करना है।
Five lakh sixty thousand total goodwill है। ओल्ड पीएसआर था sir two is to three is to two, जिसमें क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। और जो न्यू पीएसआर होगा वो थ्री इज टू टू हो जाएगा। मतलब कुछ चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है? बिल्कुल हुआ है। रिटायरमेंट किसका हुआ है? रिटायरमेंट हुआ है यहाँ पे हरीश का। हरीश रिटायर हुआ है, तो हरीश के रिटायरमेंट पे हम ये कहानी बता देते हैं। तो पार्टनर जो थे वो थे हमारे सुमन, हरीश, मीता। पुराना जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था वो था two three two. It means total जो है आप गुडविल जो है five lakh sixty thousand future profit होगा ड्यू टू पास्ट एफर्ट्स। इसके हम टुकड़े कर देते हैं सर सात into two, one lakh sixty thousand, two lakh forty thousand and one lakh sixty thousand. कि देखिए आपके जाने के बाद हरीश जी ये प्रॉफिट और होना है जिसके लिए एफर्ट किए जा चुके हैं, तो मिलेगा तो सही, लेकिन आप रहेंगे नहीं, तो चलो इसको हम आज ही डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। बांट लिया, एक साठ इनको मिलेगा, दो चालीस इनको मिलेगा और वन सिक्सटी इसको मिलेगा। बट फ्यूचर में मिलना ये चाहिए था, लेकिन फ्यूचर में कौन होगा? हरीश जी तो रहेंगे नहीं, तो फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड जो है इसके पांच टुकड़े करेंगे और इनको मिलेगा थ्री लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, हरीश जी की एब्सेंस में, और इनको मिलेगा टू लाख ट्वेंटी फोर थाउजेंड। अब यहाँ पे बात देखो क्या हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है कि देखिए सुमन जी आपको मिलना चाहिए वन सिक्सटी, लेकिन हरीश जी के एब्सेंस में आपको फ्यूचर में कितना मिलेगा? थ्री थर्टी सिक्स मिलेगा। कितना एक्स्ट्रा मिल जाएगा आपको? वन सेवेंटी सिक्स। तो आप क्या कीजिए, ये वन सेवेंटी सिक्स जो है ना, इस पर हरीश जी का अधिकार है, आप हो जाइए डेबिट और हरीश जी को कर देंगे क्रेडिट, ठीक है। बट हरीश जी को एक बार वेट करवा रहे हैं। मीता जी को कह रहे हैं आपका बनता वन सिक्सटी है, लेकिन फ्यूचर में आपको मिलेगा two two four, it mean sixty four thousand आपको भी एक्स्ट्रा मिलने वाला है। तो आप भी सिक्सटी फोर थाउजेंड से क्या हो जाइए, डेबिट हो जाइए। सिक्सटी फोर यहाँ से, वन सेवेंटी सिक्स यहाँ से, टोटल मिला के होता है टू लाख फोर्टी थाउजेंड जो हरीश जी को दे देंगे। तो हरीश जी को बोल रहे हैं चिंता करने की जरूरत नहीं है, फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड फ्यूचर में होने वाला है ना, इसमें आपका शेयर कितना बनता, थ्री बाई सेवन, तो थ्री बाई सेवन होता है दो लाख चालीस हज़ार रुपये जो हम आज ही आपको दे देते हैं, ठीक है। और ये पैसा किससे लेंगे हम, सुमन और मीता से। अब यहाँ पे एंट्री देखिए, सुमन और मीता क्या हो रहे हैं, डेबिट हो रहे हैं, तो इनके डेबिट में पहले आप अमाउंट पोस्टिंग कीजिए। यहाँ पे पोस्टिंग में गलती कर जाते हैं बच्चे, ठीक है, कम करना है इनका कैपिटल अकाउंट, मीता का कैपिटल अकाउंट भी कम करना है, कितने से, सिक्सटी फोर थाउजेंड। और यहाँ पे टू क्या लिखेंगे भैया, डेबिट होंगे तो क्रेडिट कौन हो रहे हैं, हरीश जी।
डन। नेक्स्ट यहाँ पे बात आती है कि सुमन और मीता जो है ना वो हो रहे हैं डेबिट, ठीक है, और हरीश जी क्या हो रहे हैं क्रेडिट। तो हरीश जी के क्रेडिट में भी तो पोस्टिंग डालो, लेकिन इनके अगेंस्ट में डेबिट कौन हो रहे हैं, दो पार्टनर हो रहे हैं, तो दोनों का नाम लिखना पड़ेगा आपको। आपको लिखना पड़ेगा सुमन्स कैपिटल अकाउंट और मीताज कैपिटल अकाउंट, ठीक है। जाओ हरीश जी के पास और लिख दीजिए वहां पे कितना, 176 एंड 64, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक नहीं होनी चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं कि गुडविल का एडजस्टमेंट भी हो गया, और क्या बचा, तो क्वेश्चन में चलते हैं। ये वाला पॉइंट जो है आपका कवर हो गया है, यहाँ तक हमने सारी बातें जो है वो देख ली है, समझ ली है। The total capital of the newly constituted firm will be thirty five lakh, ठीक है। नई कैपिटल जो है फर्म की कितनी होगी, 35 lakh, which will be adjusted by the opening current account. तो ठीक है, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल की बात है, न्यू पीएसआर में होनी चाहिए। बट एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल से पहले एक चीज़ आप भूल रहे हैं, और वो क्या भूल रहे हैं, जो पार्टनर जा रहा है उसको तो विदा करो, उसका क्या लेना देना। तो हरीश जी कहेंगे देखिए 15 लाख रुपए हमारी कैपिटल था, ठीक है, Revaluation पे 1,20,000 का फ़ायदा मिला हमें, वर्कमैन कंपनसेशन में हमारा हिस्सा 3,60,000 मिला हमें, ठीक है, फिर हमें गुडविल का मिल गया कितना, 2,40,000 रुपये, तो हमारा जो बना वो बना 22,20,000 रुपये। तो ये 22,20,000 रुपये क्या करेंगे, क्या कुछ बोला गया है कि जो पार्टनर रिटायर हुआ है उसके बैलेंस का क्या करना है, कहीं पे कुछ बोला है, retired from the firm, remaining partner decided to carry on, it was agreed, बस यही सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। ये नहीं कहा गया कि उसका हिसाब किताब जो है वो कैसे किया जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में मैंने पीछे आप अपन क्या पढ़ के आए थे, अगर क्वेश्चन साइलेंट हो तो balance of retired partners capital account should be transfer to his loan account. तो Harish loan account, loan account जो है वो न्यू Balance Sheet में आ जाएगा कि हरीश जी का अभी पेमेंट जो है वो नहीं किया गया है। अच्छा, हरीश जी का तो काम हो गया, अब इनका काम और कर देते हैं। ये कह रहे हैं कि हमारा जो बैलेंस है ये पूरा काम करने के बाद बारह चालीस प्लस अस्सी, तेरह लाख बीस हज़ार रुपये, ठीक है, माइनस वन सेवेंटी सिक्स, भाई गुडविल का हिसाब किताब किया ना, तो ग्यारह लाख चवालीस हज़ार रुपये, eleven lakh forty four thousand balance बचा है, इनका कोई बैलेंस बचा नहीं है। मीता की बात करें तो मीता जी कह रही है 10, ठीक है, plus eighty thousand plus two lakh forty thousand minus sixty four thousand, twelve lakh fifty six thousand.
ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, एक बार के लिए यहाँ पे लगाएंगे टोटल। टोटल लगाते हैं हम, टोटल लगाते हैं तो हमें पता चलता है बाईस लाख बीस हज़ार रुपये, बाईस लाख बीस हज़ार रुपये, और इनका हो जाता है बारह, तेरह लाख बीस हज़ार रुपये, थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है, और इनका आता है बारह, थर्टीन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। अब ये जो दोनों Partner है सुमन और मिता, ये चाहते हैं कि इनकी कैपिटल में जो है ना वो एडजस्टमेंट हो जाए, तो बैलेंस ब्रोट डाउन, इनकी जो कैपिटल का बैलेंस था इलेवन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड वो यहाँ पे आ गया, और इनकी कैपिटल का था ट्वेल्व लाख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड वो आ गया यहाँ। अब इन्होंने, इनकी जो बात है ना, इनकी जो रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के आपसे हम्बल रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि टोटल कैपिटल जो है ना वो थर्टी फाइव लाख होनी चाहिए। अब ये जो थर्टी फाइव लाख जो है ना ये कुछ इस तरीके से होनी चाहिए, टू बैलेंस सीडी। पैंतीस लाख जो है वो किस में होनी चाहिए, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में रहनी चाहिए, और वो क्या है, new पीएसआर थ्री इस टू टू। तो पैंतीस लाख को थ्री इस टू टू में आप डिस्ट्रीब्-, डिवाइड करेंगे तो ये आपका आ जाता है अट्ठारह और तीन इक्कीस लाख रुपए। देख ही लेते हैं, डिवाइड बाई फाइव इंटू थ्री, जी हाँ इक्कीस लाख रुपए होने चाहिए सुमन जी के। ठीक है, और बचे हुए नौ और पाँच फोर्टीन लाख मीता की कैपिटल होनी चाहिए, इनका कोई लेना देना ही नहीं है। ठीक है, इनका कोई लेना देना है नहीं यहाँ पे। अब एक एक करके देख लीजिए, सुमन को बोलते हैं कि भाई सुमन जी ग्यारह लाख चवालीस हज़ार रुपये आपकी कैपिटल है। कितनी, ग्यारह लाख चवालीस हज़ार रुपये, जबकि आपकी होनी चाहिए कितनी, इक्कीस लाख रुपए। नौ लाख छप्पन हज़ार रुपये, nine lakh fifty six thousand. आप क्या करेंगे, कैश या करंट अकाउंट? क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है करंट अकाउंट से, किससे एडजस्ट करना है आपको, करंट अकाउंट से। तो देखिए यहाँ पे आप जाएंगे और यहाँ पे आप जाके लिखेंगे Suman current account. Meeta ji से बोला गया कि आपकी कैपिटल जो है ना वो कितनी है, twelve lakh fifty six thousand है। अब यहाँ सुमन जी मत लिखिए क्योंकि दोनों का कैपिटल अकाउंट लिखना है ना, तो आप यहाँ पे क्या लिख दीजिए, सिर्फ करंट अकाउंट लिख दीजिए, ठीक है। बाद में Balance Sheet में प्रेजेंट कर देना इनके नाम से। तो इनकी capital twelve lakh fifty six thousand already है, बट होनी चाहिए फोर्टीन लाख, तो one lakh forty four thousand की डेफिशिएंसी है जो आप पूरी कर देंगे, ठीक है। तो इनकी जो कैपिटल का टोटल है वो हो गया फोर्टीन लाख, इनका जीरो और इनका हो गया इक्कीस लाख रुपए। आ रही है बात समझ में? अगर ये क्वेश्चन आपने कर लिया, इस टाइप के क्वेश्चन कर लिए, तो सारे कंसेप्ट जो है अब तक के रिवाइज हो गए हैं आपके। फंडामेंटल्स ऑफ Partnership जो है ना वो अलग चैप्टर है, वो आपको देखना पड़ेगा। उसके अलावा chapter number two, chapter number three and chapter number four आपके कवर मानो अगर ये क्वेश्चन आपसे सिंगल शॉट में हो जाता है तो। तो यहाँ तक तो बात आ गई। अब बात आती है Balance Sheet की कि अब हमें क्या करना है, Balance Sheet बनानी है न्यू फर्म की। न्यू फर्म की Balance Sheet बनाने से पहले बेटा सबसे पहले कैपिटल जो है ना वो आप लिखेंगे। तो कैपिटल तो दो की लिखनी है हमें, किसकी, सुमन की और मीता की। तो ये चीज़ें समझिए आप यहाँ पे। सुमन की कैपिटल कितनी है, इक्कीस लाख रुपए। अच्छा, मीता की कैपिटल कितनी है, नौ लाख रुपए। टोटल कैपिटल कितनी हो गई, नौ ही कैसे, फोर्टीन है ना, चलिए फोर्टीन लाख है। तो ये आपकी टोटल कैपिटल हो गई थी थर्टी फाइव लाख। ये कैपिटल लाने में पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट जो है ना वो डेबिट हुए थे दोनों के, सुमन का भी और मीता का भी, nine fifty six and one forty four. Suman current account, Meeta current account. क्या पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट से इतनी इंफॉर्मेशन पता चल रही है आपको? नहीं, हरीश जी का हिसाब किताब नहीं हुआ है, उनका लोन अकाउंट अलग से दिखाना पड़ेगा। तो लोन अकाउंट का जो बैलेंस है ना वो बच रहा है आपका बाईस लाख बीस हजार रुपये। तो यहाँ तक तो बात आ गई समझ में। अब चलते हैं अपन Balance Sheet की ओर, ठीक है। जो रुख अपना है उसको मोड़ते हैं और उसको कहाँ लेके जाते हैं। देखो कैश की तो कोई बात ही नहीं हुई, लाने ले जाने की कोई बात नहीं हुई, ठीक है। तो पीछे हम जाते हैं तो हमें पता चलता है लैंड एंड बिल्डिंग जो है वो उन्नीस लाख से बढ़ा के हमने कर दी थी बाईस लाख अस्सी हजार रुपये।
लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक है। लैंड एंड बिल्डिंग के बाद हमने बात करी थी मशीनरी की, और मशीनरी को हम लेके आ गए थे 4 लाख पे, तो 4 लाख रुपए लिखेंगे आप। मशीनरी के बाद बात होती है फर्नीचर की, ठीक है। तो फर्नीचर की बात करते हैं। फर्नीचर जो था पुरानी Balance Sheet में 770 था, अभी भी 7,70,000 रुपए ही है। फिर स्टॉक 5 लाख था, शायद 450 किया था, बिल्कुल। स्टॉक जो था आपका 5 लाख था, 50,000 से माइनस कर दिया तो 450 यहाँ पे आपका स्टॉक बच गया। अब बात आती है डेटर्स की, ठीक है। डेटर्स आपके पहले कितने थे? पहले सर पुराने डेटर्स थे हमारे 7 लाख रुपए। डेटर्स में तो अब भी हमने कोई चेंज नहीं किया, 7 लाख रुपए ही है, ठीक है। तो 7 लाख रुपए लिख दीजिए बेटा डेटर्स। सर प्रोविजन नहीं दिखाएंगे क्या? बेटा चाहो तो 7 लाख यहाँ पे लिख के माइनस करके दिखाओ प्रोविजन, चाहो तो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स इधर दिखा दो, कोई फर्क नहीं पड़ना, इसी का 5% ये रहना है। लास्ट जो हमारा बैलेंस बच रहा था वो था कैश का। तो कैश का जो पुराना बैलेंस था हमारे पास वो था 4,80,000, अभी भी 4,80,000 ही है। एक, अ, इंफॉर्मेशन और है यहाँ पे, और वो है अबाउट क्रेडिटर्स। जो क्रेडिटर्स थे बेटा, क्रेडिटर्स जो थे वो थे हमारे 5,10,000 माइनस 85,000 से कम कर दिए तो 4,25,000 ही बचे, 4,25,000। ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी, कोई नई लाइबिलिटी आपके सामने आई नहीं थी। अब टोटल कर देते हैं हम Balance Sheet का, तो 4,25,000 plus 35,000 plus twenty lakh, twenty two lakh twenty thousand plus thirty five lakh, ये बनता है आपका 61,80,000। असेट साइड की अगर मैं बात करूँ तो 9,56,000 plus 1,44,000 plus 22,80,000 plus 4 lakh and 7,70,000, 4,50,000, 7 lakh and 4,80,000।
Sixty one lakh eighty thousand. मुबारक हो, Balance Sheet मैच होने का एक अलग ही एहसास है, सुखद एहसास है, मज़ा सा आ जाता है कि हाँ हमने जो भी मेहनत की वो पूरी मेहनत जो है वो सफल हो गई है। Balance sheet after reconstitution, retirement के बाद की ये Balance Sheet होगी जो क्या कह रही है कि अब से दो ही Partner है, सुमन और मीता, ये तो उनके कैपिटल है, उसका करंट अकाउंट का बैलेंस जो है वो ये है, तो फ्यूचर में जब भी प्रॉफिट होगा वो करंट अकाउंट में जाएगा। करंट अकाउंट पहले से ही नेगेटिव है तो यहाँ पे करंट अकाउंट से ही बैलेंस हो जाना है। इसके अलावा जो Partner रिटायर हुए थे हरीश जी, उनका लोन अकाउंट का बैलेंस पड़ा है बाईस लाख बीस हज़ार रुपये। बाकी जो लाइबिलिटीज है, एसेट्स है, वो कुछ इस तरीके से है और ये आपकी Balance Sheet है। इस क्वेश्चन की आपको प्रैक्टिस करनी है again and again, again and again, जितनी प्रैक्टिस आप कर सकते हैं करते जाइए। एक क्वेश्चन के ऊपर आप महारत हासिल कर लीजिए कि ये वाला क्वेश्चन आपसे बेटर कोई नहीं कर सकता। उसके बाद मैं गारंटी देता हूँ बाकी के क्वेश्चन जो है वो बड़े स्मूथली हो जाएंगे। कुछ डाउट्स ज़रूर आपके रह सकते हैं तो उसके लिए आप टेलीग्राम चैनल पे हमसे पूछ सकते हैं। उसके अलावा अगर आप डाउट टेलीग्राम पे नहीं, कुछ और तरीके से फटाफट अगर आप अपना जवाब चाहते हैं तो ये जो ऐप है इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पे डीपीपी भी मिलेगी और कुछ और क्वेश्चन मिलेंगे, सिमिलर क्वेश्चन, इसी टाइप के क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा, मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, अपना एड्रेस डालना पड़ेगा, लोकेशन ऑन कर दीजिए, काम हो जाएगा। ओटीपी वेरीफाई करेंगे, कोर्स आपके सामने होगा। यहाँ पे जैसे ही आप जाएंगे आपके आपको मिलेगा Shikhar for class twelfth, Uday for class eleventh. अपने दोस्तों को बताना चाहते हो, उनको कुछ फ़ायदा देना चाहते हो तो देखो ये साइंस के कोर्सेज भी हैं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए। एक बात आती है यहाँ पे कि सर ये CBSE के हैं। बेटा यहाँ पे हमारा अपना एक कोर्स डिजाइन किया हुआ है क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए, जिसमें ये जो टॉपिक है ना इन डिटेल आपको पढ़ाए जा रहे हैं, ये और भी ज़्यादा डिटेल से पढ़ाए गए हैं। छोटे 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 टॉपिक्स में इनको डिवाइड किया गया है कि एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल, Retirement के केस में क्या होता है, गुडविल क्या होती है, कैसे उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट होता है, सारी बातें यहाँ पे की गई। ठीक है, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी, तो आप यहाँ से भी अपनी पढ़ाई जो है वो कर सकते हैं। ठीक है, क्या करना पड़ेगा आपको, ये पेमेंट नहीं करने की ज़रूरत है, आप सिर्फ और सिर्फ एक कोड, कूपन कोड जो है अप्लाई करेंगे और वो कूपन कोड है, ठीक है, बस ये कूपन कोड जो है ये अप्लाई कर दीजिए, ये कोर्स कंप्लीटली आपके लिए फ्री हो जाएंगे, जो भी कोर्स आपको चाहिए। Thank you so much. और एक काम ना भूलें आप, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। Thank you, bye bye.